हेलो असलाम अलेकूम अमीद करता हूं सब ठीक होंगे और अगर बीज बीच में खांसी की वाज या गला साफ करने की वाज आए तो माजरत थोड़ी सी थोड़ा सा मुसम हो रहा है न थोड़ा गला का इसू है अचा जी अशांअमेट आप लोगों की मैंने चेक ही थी चैक किया और जदेनी टेल से नहीं है लेकिcca मुझे था का है अब अ कि ही यह layered चैक कर लेकी मुझे अंदाजा होगया विशीए किया क्या हो रहा है, तो जब तक आप keyword search नहीं करेंगे, ठीक है, तब तक आगे नहीं बढ़ेंगे, मेरी आप लोगों को suggestion है वो आप करें macro niche के उपर काम, ठीक है, अगर आप macro niche पे काम नहीं करना जाते हैं, तो फिर भी ठीक है, अगर आप macro niche के उपर काम कर रहना है, तो भही macro niche में categories होती है, ठीक है, अब moment जो देखा जाता है, वो होते हैं, तक इपर पांच से जोंसा है, आपके पास 5 categories है, यह 6 categories है, ठीक है, तो अगर आपके पास 6 categories है, तो keyword research जो आपने करनी है, वो सबसे पहले जो niche research करनी है, वो मैंने आपको बता दी है, कैसे करनी है, दो मैं मैं गला सरी, ठीक कर लूँ, ठीक है, तो सबसे पहले आपने 6 categories find कर लेनी है, अब वो niche research में तो दुबारा नहीं दोहराऊंगा, वो उसकी वीडियो मुझूद है, आप वो देख लें, ठीक है, आपने categories के उपर research करनी है, ठीक है, categories के उपर करनी है, niche के उपर तो आपने सरफ यह देखना है, कि niche में जोंसे है, वो keywords है के नहीं, उसमें potential है के नहीं, ठीक है, तो अब आपको जोंसे है, वो 6 categories मिल गए है, अब आपको नहीं पता चल रहा है, categories कहां से मिलते हैं, तो मैंने आपको बतायता है, for example, parenting tips की बात करते हैं, कर दो के लाते हैं, कर दो कर दो. झाल झाल तो यहाँ पर रहो से न मुझे यहाँ पर केड़ेगरीज मिल रही है ठीक है यहाँ पर मोर में जालते हैं प्रेंटिंग में जाते हैं ठीक है यहाँ पर मेर अपास कुछ आ रही है प्रेंटिंग में जाते हैं उसके बाद जो नसा ना सुर्फ अगर प्रेंटिंग के बाद करें ना मेरे पास जो ना पोजिटिव परेंटिंग आ जाता हूं इसके वपर आ जाता हूं तो यह भी सब सब कैडेगरीज हैं तो जो नसे ना वह यह नहीं करना आपने के पेरेंटिंग टिप्स अगर आपके पास एक कीवर्ड आ गया तो आपने जो ना वह उसको जाके कीवर्ड रिसर्च में डाल देना और जो नसे उस पर रिसर्च कर दिन लिए ठीक है अब यहां पर देखें लेसंस फ्रॉम पेरंट्स ऑफ केड विस स्पेशल नेड ठीक है अब यह अगर आप इसको सब्सक्राइब तो आपको यहां से कीवर्ड मिलेंगे तो यहां से जुन से वह आप कोपी करें और डिफरेंट कीवर्ड यहां से फॉर एजमपल कोपी करें और सरफ कीवर्ड यहां पेस्ट करें पेस्ट करें पेस्ट करने के बादस फॉर एजमपल मेरे पास है got it a new teacher, how to year, parents who don't discipline, अब इसके उपर सच करना है discipline, wimp, discipline their child, और इससरह जों से आपके पास जों से यहां से keywords आ रहे हैं, अगर मैं इसको मजीज जाता हूं तो मेरे पास मजीज आ रहे हैं, मैं आपको अबर suggest का बताया था, कि आप अबर discipline your child, ठीक है, अब यहां पर मैं अबर suggest का मैंने आपको बताया था, अबर suggest में जाएं, यहां पर पेस्ट करें, आपके पास काफी साथा keywords जों से ना वो, आपके पास इसके related आ जाएंगे, ठीक है, अब आप पर depend करता है कि आप उसको कैसे research करते हैं, यहां पर मैंने कर लिए discipline your child, ठीक है, positive parenting में है, तो यहां पर जो topics है, things that mean a lot to kids, what to do with kids' artwork, how to spend more quality time with your child, तो यहां से जों से मुझे keywords जों से आपके category के आराम से मिल रहे हैं, ठीक है, अब यहां से मैं searching करता रहूंगा, यह तो लाएक एक website है, मैंने आपको कितनी जयदा websites बताई हैं, जहां से आप keyword ideas ले सकते हैं, अगर आपके पास ideas नहीं आरे, ठीक है, काम नहीं कर रहा, उसके बाद मैंने आपको keyword planner का बताया है, उसके बाद मैंने मोज का बताया है, इसके बाद मैंने मोज का बताया है, कितन से उसले का बताया है, अब पेरेंट्स मेरे पास देखें, यहां पर रोसा है, मेरे पास एक मैक्रो निच है, अब इतने ज्यादा यहां पर रोसा है, अब इसमें वीडियो शॉप यह हमारा काम नहीं है, मैगजीन यह वाला काम हमारा नहीं है, हमारा पेरेंटिंग मेरे तो पेरेंटिंग में जौनस है यहां पर टोपिक्स बता रहे हैं आपको जौनस है यह यह परेंटिंग टोपिक्स है, ठीक है, अडॉप्शन है, जस्ट फ प्राइंग बेबी, हेल्थ, बेबी ड्वार्पमेंट, बेस फिटिंग, डाइपर, स्लीप इशूस, फिलिंग, तो भई यहां पर या इसको कर रहे हैं, ठीक है, अब स्लीपिंग इशूस जों से हैं, अगर आप इसके उपर जाते हैं, और आप यहां से आते हैं, तो भई हाफिजद हैं यहां पर आ रहे हैं, ठीक है, यहां पर content आपके पास, बड़े अराम से आ रहे हैं, ठीक है, उसके बार, for example, मैंने यहां पर लिखना था, Discipliner Child मैं यहां पर इसको करता हूँ, तो इसका मतलब यह नहीं है, कि मैंने यह कीवर्ड यहां पर डाला, और डालने के बाद यहां मेरे पास यहां पर 10,000 कीवर्ड आ रहे हैं, ठीक है, अब उस 10 कीवर्ड का मतलब यह है, कि मैंने यह रिसर्च मेरी complete हो गई, ठीक है, Discipline Your Child कुछ नहीं है, वो हमारे पास आ रहे है, ठीक है, 1000 सुझेशन दे रहे हैं, क्योंके मैं फ्री यूस कर रहा हूँ, अगर आप लोग इन ओके और या फिर आपके पास अकाउंट है, तो फिर आपका जोंसना वो एजिली होगा, ठीक है, अब यहां पर मैंने एक सजेशन दी है, How to discipline a child that won't listen, तो यहां पर कीवर्ड उपतार है, मैं यहां पर for example, volume करता हूं, तो how to discipline a child, ठीक है, मैंने parents.com से जोंसना है, वो एक article ढूंदा और वहां से जोंसना है, मैंने यह किया, तो how to discipline a child, मुझे एक यह कीवर्ड मिला, ठीक है, अच्छा, यहां पर यह देखना है, कि जब आप कीवर्ड लिखें, for example, अगर आप लिखें, यहां पर how to discipline a child, यहां फिर how to get rid of, ठीक है, अब भी सोचते हैं, यह एक कीवर्ड है, इनके पास, जिसको जोंसना गुमाते हैं, तो अब यह देखें, इसके अगर बात करें, getting rid of, यह भी एक कीवर्ड है, उसके बाद, cradle cap itself जोंसना है, वो क्या है, एक कीवर्ड है, उसके लावा जोंसना है, अगर आप बात कीवर्ड कीवर्ड है, causes of cradle cap, ठीक है, treatment of cradle cap, उसके लावा अगर बात कीवर्ड कीवर्ड है, home remedies, ठीक है, अब आपको जोंसना है, यह कीवर्ड मिल चुके हैं, ठीक है, तो इस तरह जोंसना मजीद मेरे पास जोंसना है, यहां पर ठीक है, अब cradle cap, cradle cap, cradle cap, cradle cap, cradle cap, cradle cap, तो भॉई हम cradle cap के ऊपर website नहीं बना रहे हैं, हम एक मेंगर इंच के ऊपर काम करें हैं, ठीक है, तो long tail का मकसद यह होता है, कि जब आप इसको target करेंगे, तो automatically यह भी आपके पास आ जाएंगे, ठीक है, यह हमारे पास होता है, main keywords होता है, ठीक है, बाकि जितने भी है, related, ठीक है, या इसको जो सब्सक्राइब पेरेंट, पेरेंट कहले हैं, ठीक है, पेरेंट keywords, ठीक है, और यह जितने भी नीचे हैं, यह क्या है, यह बई जब आप इसके उपर article लिखेंगे, और उसमें जो सब्सक्राइब आप यह keyword यूज करेंगे, तो भई, यह आपको करने पड़ेंगे, ठीक है, optimize करने के लिए, और चीज़े provide करने के लिए, आपको करने पड़ेंगे, अब आप क्या करते हैं, कि मुझे एक बंदे ने जो हैं, वो इस सरह सरह के keywords निकाले हैं, जिसमें सारे same words आ रहे हैं, ठीक है, या फिर एक था, यहां पर एक और बता जाता हूँ, how to get rid of, एकने, ठीक है, तो उसका भी यही है, how to get rid of, fast, how to, get rid of, working method, ठीक है, best way, to get rid of, ठीक है, वो weeks हो सकते हैं, two weeks हो सकते हैं, ठीक है, वो one month हो सकता है, या 30 days हो सकते हैं, तो इस तरह के variations भी आ जाते हैं, ठीक है, अब यहां पर मजीद, ठीक है, ठीक है, तो बहुत ज्यादा keyword related keywords आ जाते हैं, ठीक है, तो इसका मतलब यह नहीं है, कि आप जो से पहले वो देखें, कि इसके उपर, यह आपने keyword one लिख दिया, keyword two लिख दिया, ठीक है, जो मैंने golden keyword research में बताया था, कि आपने जो से नहीं करना है, तो बहुत ऐसे नहीं करना आपने, कि जो से भी related keywords हैं, आप उनको जो से नहीं कर लिए, इसमें से वह वाला keyword देखें, जो आपको जो से नहीं वह best लगता है, ठीक है, अब for example, यह जो से है, यह competitive keyword है, ठीक है, इसके मदले searches इतने खास नहीं है, ठीक है, इसका सिपसी नहीं है, लेकिन इसका जो से नहीं कम है, और इसका जो से system भी अच्छा है, और उसके बाद क्या करना है, कि आपने जो से नहीं से एक keyword कर लेना है, बाकि जब बार ही आएगी, article लिखने में, तो मैं आपको बताऊंगे, related keywords कैसे find करते हैं, और related keywords को जो से नहीं, वो use कैसे करते हैं, उसकी variation कैसे करते हैं, ठीक है, तो how to get rid of acne, उसके बाद आपने जो सें दूसरा article, for example, अगर आप इस list में काम कर रहे हैं, तो कुछ supported articles भी होते हैं, ठीक है, अगर for example, home remedies for, अगर आप micro list पे कर रहे हैं, ठीक है, तो अगर आप कर रहे हैं, तो आप Johnson इसको supported articles में भी देख सकते हैं, अगर जम्यूश्य बताऊंगा, supported articles का बताउंगा किवर्ड करने यह common mistake ति कफी लोग कर रहे थे ठीक और काफी लोगों और जो आपने कीवर्ड करने है रहे तो आपने जो से न वो finalize keyword में जो से न वो डाल दे रहा हूं, उसके मेटिस चेक कर लेने, उसको पहले analyze करें कि वो क्या उसका system है, keyword selection भी करें, किस किसरा की keywords है, ठीक है, अब यहां पर देखें, यहां पर how to discipline child, discipline children, ठीक है, तो यह related keywords है, तो जब आप इसको target करेंगे, तो इस का मतलब यह निया कि discipline child पे एक article लिख लिए, discipline children पे लिख लिख लिए, discipline children पे लिख लिख लिए, how to discipline child लिख लिख लिए, punishment for kids, चलें, ठीक है, वो तो एक different आ जाता है, ठीक है, discipline के उपर, how to discipline your child, अब इसके उपर आप children discipline, children discipline, तो उब इतने जो से आप नहीं कर सकते हैं, ठी तो उस लिहाद से आपने keyword सेर्च करनी है, एक यह common गलती थी, ठीक है, दूसरी गलती यह थी, कि आप लोगा ने क्या किया, कि एक keyword यहां से find किया, अब यह मेरे पास thousand keyword आ रहे हैं, मैंने export कर दी है, ठीक है, यहां से गुगल keyword के ओपर पर गया, तो export किये जा रहे है, इसमें से हर keyword नहीं है, मैं अगर इसकी बात करूँ, तो, यहां से जों से, मेरे पास सरफ यहां से, how to discipline your child, microphone, discipline your child, these keywords मेरे काम्के हैं, तिक है, यह मेरे keywords कौह अंसे हैं, काम्के, लेकिन क्या है कि सारे related keywords हैं, रहे है, अब मैं क्या करूंगा, यह मंथली search है, यह इक long Dell keyword है, अब इसको मैं क्या करूंगा, totaler आ जाएगा यह आ जाएगा, ठीक है, तो आप genau design data, पैसे इसको तो इसमें जो मेरा keyword है वो सरफ एक ही keyword है मेरा, ठीक है आप लोगोंने किया किया है किश्पोर्ट किये जा रहे हैं यहांसे keyword निगाला, keyword निकालके यहां पर सर्च किया, जहां भी सर्च किया और उसको ने उसे export किया और का अगभी हमारे पास keyword research, keyword research करनी चीज नहीं होती, keyword selection भी होती है, ठीक है, अब कुछ लोगों ने for example wedding, wedding की मिसाल दता हूँ, wedding, अब wedding की जों से अगर आप निश्क पर काम करें तो इसमें हर किसम का keyword आपका जों से है, वो आपके काम का नहीं है, ठीक है, यहाँ पर मैं लिखता हूँ, parenting care services for example, और होनी पराँ से बाँ करें, करेंगा। पराँ से Connor में एजंस एंगर ंगी और उसके लावब G own है वह सर्विस्स इजा गे उसके बाला G own से है वौ प्रोड्क सागे इस तरह की चीज आगी वह यह काम की कीवर्द नहीं है ठीक है वह कीवर्ड क्यों नहीं है क्योंकि आपने जो पेल़ वैडिंग है तो वैडंग में तो जो चीजे आप नहीं कर सकते हैं तो बहुत कॉमन सेंस यूज करें कि वेबसाइट के उपर आप क्यों लिखेंगे कि बैस्ट एपसट और वेडिंग लिख सकते हैं ठीक है लेकिन इतना ज़रूरीनिया कि इसे इसे आप करें अब कुछ वेडिंग की सर्विसिज होते हैं यहाँ यहां पर मैं वेडिंग सर्विसिजे रेता हूं catering है, ठीक है, planner है, उसके बाद printing है, video है, venue है, card printing है in Lahore for example, मैं कर देता हूँ in Mexico, ठीक है चले services आप नहीं करते लेकिन यह कर लेते हैं, wedding catering in Mexico कर लेते हैं, ठीक है, यह keyword जोंसे नहीं जाहरी तोर पर लगता है, यह keyword जोंसे नहीं अच्छा है, ठीक है, long tail keyword, चार words है इसमें, और जोंसे नहीं सारे local business side आ जाते हैं, आप लोगों ने जोंसे है, wedding catering की services नहीं देनी, ठ कुछ जोंसे हैं, वो builders होते हैं, मेरे खास है, मेरे जहर में नहीं आ रहा, किसी नहीं builders के उपर किया था, तो जहां पर build आ जाएगा, तो build का मतलब है, कि आप उस चीज को build कर रहे हैं, ठीक है, आप उसकी services कर रहे हैं, अगर आपकी जोंसे ना, वो SEO guide के उपर है, या SEO, how to do SEO, SEO के उपर अगर आपका, है निचे है, आपके पास content है, तो SEO services या agencies लिखें, ठीक है, ठीक है, ठीक है, तो भही वो जोंसे आपके पास आएंगी, साइट्स आएंगी, वो क्या होंगी, वो आपके relevance नहीं है, वो आपके keywords नहीं है, ठीक है, तो यह यहाँ पर अगर आप यह special events, saviour restaurant, ठीक है, इस तरह की, आप इस तरह कर लेते है, Mexican food catering near me, ठीक है, उसके बाद है, Mexican food wedding reception, Mexican अगर हटा लें, तो फिर यहाँ पर देखते, wedding catering Los Angeles, या पिर जोंसे न, कैसा डेर, sorry, यहाँ पर तो कुछ इतना खास नहीं हो, ठीक है, जहाँ पर prices आ रहे हैं, इस तरह की lessons के उपर काम कर रहे हैं, तो इस तरह के keywords भी आपने, नहीं करने, ठीक है, यह common mistake थी, जो मैंने काफी लोगों में देखी, के भई, इस तरह की keywords कर रहे हैं, जो उनके, जोंसे न, वो काम के नहीं है, जिसमें, उनका कोई लेना देना खास नहीं है, तो एक आपकी, आप करते हैं, के नहीं करते हैं, दूसरी बात यह थी, कुछ keywords आपके लेने देने के नहीं है, ठीक है, best sites for TVs, for example, कहता हूं, ठीक है, तो भही वह भी आपकी, इस तरह की चीज़े नहीं है, जो आपके चीजों में नहीं है, आपने वह keywords करने, जिसके उपर आप कुछ लिख सकें, आप एक content लिख सकें, आप एक information प्रवाइड कर सकें, आप उसके उपर जो नहीं है, एक guide प्रवाइड कर सकें, ठीक है, तो इस तरह की keywords आप find करें, इदर उदर की keywords नहीं find करें, तीसरी गलती यह थी, कि जो दिल में आया, वहां से keywords उठा लिए है, और जोंसे नहीं है, एक यह थी, तो इसका मतलब यह थी, को जो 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 मेरे सिर्फ एक keyword है, यह है, यह मेरे काम का keyword है, बाकी मेरे कोई काम की keywords नहीं है, तो मजीद इस तरह के keywords आप करते रहेंगे, तो आपको पता चलेगा, ठीक है, और इस तरह आपके पास keywords निकलेंगे, उसके इलावा, उसके लावा जो सना, एज चीज जो सना आपने करना कैसे है, सबसे पहले आपने ये वीडियो तो देख लेना है, मुकमल है, उसके बाद क्या करना है, कि दूबारा वो दूसरी जितनी भी वीडियो हैं, निची रिसर्च जे, आप वहां से दूबारा देखना, स्टार्ट क करें ताकि आपको अच्छे समझ आए और आप अच्छे से काम करना चाहें ठीक है सरफ keywords निकाल लेना उनको analyze कर लेना चीज़े नहीं होते keyword selection भी आपकी अच्छी होनी चाहिए ठीक है तो यहाँ पर सबसे पहले आपने क्या करना है कि आपके पास six categories है ठीक है category A है for example फिर B है फिर C है ठीक है फिर D है और उसके बाद E है उसके बाद F है तो सबसे पहले आपने क्या करना है कि आपने जोंसे है सब categories को जोंसना वो ignore कर देना है फिर आपने उसके बाद क्या करना है कि आपने category A जों से है ठीक है आपने जों से है इसके उपर काम करना है अब category A के उपर देखें कि उसमें क्या आ रहा है for example मेरे पास जों से है वो parents.com था ठीक है baby center आपके काम का नहीं है ठीक है for example baby development के उपर बात कर लेते है baby development में क्या रहा है कि baby development में भी आपने मजीद देखना है कि उसमें क्या क्या चीज़े आ रहे है ठीक है तो यहां पर children health आ गया children vaccine हो गया ear infection इस तरह की चीज़े आ जाती है यहां पर क्या रहा है how to how your newborn grows infant development ठीक है तो उसके लावा जोंसा है tips on raising your baby ठीक है तो अब यहां पर मेरे पास क्या रहे है जितने भी चीज़े आ रही है यह इतनी खास मुले यहां पर नज़र नहीं आ रहे है जब तक मैं इसको मजीद explore नहीं करूंगा लेकिन आपको ideas देता हूं ठीक है अब यहां पर क्या करना है कि यहां पर जोंसा है यहां पर नूबॉर्ण यहां पर करना है इसके लावा जोंसा है stages of development एक ही बड़ा है he my baby normal ठीक है उसके बाद जोंसा है tips on raising your child, baby development, boosting baby brain power यहां पर है how to communicate with your infant ठीक है didn't know about raising twins उसके लावा how do I know him a baby development is on time start walking, stimulate my baby's development तो इस तरह के keywords मुझे यहां से मिल गए है ठीक है तो यह सारे keywords मुझे किस पर मिलें baby development के उपर ठीक है अब मुझे मजीद ideas चाहिए मैं क्या करता हूं for example यहां के stages of development के उपर for example आता हूं ठीक है मैं आपको जॉंसन सरफ एक का जॉंसना वह दिखा देता हूं कि भई कैसे आपने जॉंसना वह काम करना है stages of development है मेरे पास what does ठीक है stages of child development तो यहां पर सारे मुझे यहां पर keywords मिल रहे हूं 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 अब फाइव stages of child development ठीक है अब यह मेरे पास एक keyword आगया for example अब यहां से मैं क्या कर सकता हूं के एक तो मैं यहां से यहां से copy करता हूं ठीक है और यहां पर जोंसे है और कोई भी एसेमरेश भी यूज़ कर सकते हैं keyword पनेर भी कर सकते हैं ठीक है लेकिन मैं महुझ ज़्यादातर यूज़ करता हूं इसलिए मैं यहां से कर रहा हूं आप है ठीक है child development stages है searches भी अच्छे आ रहे है ठीक है child development relevancy के देखते हैं ठीक है what are the five stages नहीं आ रहे चलों development stages इस तरह के आ रहे है नीचे अगर मैं जाता जाओं तो मेरे पास जोंसे नहीं expected stages of child and basic stages of तो यहां पर आपने क्या करने कि यह सारे keywords आपके काम के नहीं है ठीक है यहां पर अब क्लिक करें आपके पास जोंसे नहीं यहां पर keywords आ जाएंगे stages of child development, child development milestones or development of stages of children यह वो ठीक है तो यह आपके पास जोंसे नहीं सारे related keywords आ रहे हैं अब यहां पर आपका कौन सा है keyword tp development milestones milestone chart development ठीक है तो child development milestone chart ठीक है for example मैं यह title रख लेता हूं तो क्या मैं क्या मैं इन related keywords को जोंसे नहीं तकरीबर नहीं कर रहा ठीक है तब इसमें मुझे एक keyword मिले है अब यह नहीं कि मैं download ही करता रहा हूं तो भई यह मैंने दो keyword निकाली है एक मेरा था child development के उपर और दूसरा मेरा क्या था यार भूल गया हूं अब यहां से आ रहे हैं अगर मैं मजीद इसमें जन जाता हूं तो भई यहां पर हम Mexican है यहां पर ठीके, ages and normal stages of human development, child development stages तो यह child development के उपर आ रहा है, अब इसमें जन सन है मैं अगर इसके home page के उपर जाता हूं categories तो मेरे खाल से यही है, ठीक है आपर parenting में कुछ नहीं है categories में जाते हैं यहां से देखते हैं child development stages, milestone ठीक है, milestone का मुझे यहां से idea मिल गया four year old toddler और यह और see also reference external links यहां से कुछ देखेंगे अगर यहां से हमें जोंसना कोई keywords मिल जाते हैं इसमें development आ रहा है इसमें development आ रहा है तो यहां पर क्या लिख रहा है bio social development in the first two years ठीक है तो आप जोंसना years years के उपर भी लिख सकते हैं कि first year में क्या होता है second year में child development development जोंसी होती है ठीक है उसके बाद क्या होता है birth to five years तो जो पैदा होता है तो new born होता है उसके पास क्या होता है तो इस तरह जोंसना हो मजीद इसकी जो studies हैं यहां पर लिखें होएं ठीक है कि यह एज इतने months हैं इतने years हैं और इसमें जोंसना वो क्या हो रहे होते हैं यह हमारे पास social है तो इस social में क्या है age में क्या है table of my stone हमारे पास टीक है तो यहां पे motor development can manually balance on foot can kick can kick big will shaped objects तो यह जोंसना आप इनके उपर मजीद articles लिख सकते हैं जोंसना वो jump on the sport यहां पे zipper on clothing for example यह है और मैं इसके उपर search करता हूँ तो यहां पे देखे मेरे पास जोंसना मजीद जोंसना यहां पे इसका जोंसना काफी जादे यहां पे मुझे ideas मिल गया है ठीक है तो इसके उपर मैं अकेला अगर चाहूँ तो मैं सिर्फ child development के उपर प्रोपर एक side बना सकता हूँ ठीक है जो headings है इसमेंसे keywords निकल सकते हैं ठीक है कैसे करना है सर्च करना है सर्च के परने के बाद activity to teach kids to zip and button ठीक है उसके बाद of fine motor skills ठीक है motor skills के उपर आप कर सकते है therapy है उसके बाद यह motor आ गया ठीक है मुझे motor का भी पता चल गया clothing ठीक है तो यहां पर मुझे keyword यहां पर मिला है भाई how to teach a child to button shirt ठीक है अब यह मेरे पास एक keyword आ गया है मैं इसको मजीद mode में चेक करूंगा यह tools के जरीए चेक करूंगा ठीक है और इसके लावा जूंस है मेरे पास अबतीन keywords आ चुके हैं ठीक है अच्छे keywords आ चुके हैं मजीद इस तरह की keywords सर्च करता रहूंगा पहले जूंसन आपने क्या करना है के पहले एक category के ओपर जाना category में अगर topics हैं ठीक है तो topics में जोंसे न वो जाएं for example अगर child development मेरे पास आया है ठीक है तो उसमें जोंसे न वो stages आ गये हैं उसके लावा जोंसे है वो teaching आ जाता है उसके लावा जोंसे न मोटर आ जाता है ठीक है उसके लावा जोंसे है वो social behavior उसमें आ जाता है behavior of उसके लावा जोंसे न वो इस तरह की चीजे आ जाती है लेकिन यह है कि उसमें एक keyword एक अच्छा सा keyword आपने देखने है ठीक है अब आप सोच्छान के related keyword आप मिलें दुबारा नहीं मिलेंगे तो ऐसी कोई issue नहीं है ठीक है और related keywords में आपको find करना बता दूगा जब हम article writing में आएंगे न उसमें जोंसे वो यह चीजे बता दूगा आप इस में यह पर 43 आप प्रोपर स्सक्राइब करते हैं आप कभी साइट पर जाते हैं ठीक है और बहुं से कभी गुदर अधर आइडिए लेते आः और वहां से जंसे रिसर्च कर रहे होते हैं आइडिए ले रहे होते हैं। अब मैं रहे धू सबाओ है किए अब यह कर सकते हैं। आप सप़स्ट्व करें। हूं साइỡ में जाएन। उस बंदे ने यूज किया हुए और मैं यहाँ प्याता तो आउटीचा चाइल टू स्टार्ट टू बटन शर्ट ठीक है और मुझे पता कि इसके सर्चीज अच्छे खासे हैं ठीक है तो इस तरह आपने कीवर्ड रिसर्च करनी है यहां से आपने रिसर्च करने हैं आपके पास जो आइडियास आते हैं ठीक है और उन आइडियास को आपने क्या करना है कि अपने पास रख लेना है ठीक है और for example stages में है तो मजीद में stages में जाओंगा सबसे पहले आपने category A को जो से टार्गेट करना है सरफ categories बना लें ठीक है निची रिसर्च आपने कर लिए यह निची सेलेक्ट कर ली उसके बाद जो आपके पास categories आगी अब यह आप इनको ignore कर दें ठीक है करेंगे इसके उपर विल्कुल काम करेंगे यह categories भी काम करेंगे लेकिन यह है कि अब स्टार्टिंग में हमने सरफ एक category को लेकर चलना है ठीक है फर इसेपल चाइल्ट वेल्मेंट है तो भई उसमें जो से नहीं पहले चाइल्ट वेल्मेंट के उपर सर्च करें वेबसाइट देखें तो जो मैंने रिची सर्च में बताया था कि अबाव. वेबसाइट बड़ी बताया थी वहां पर जायें वहां पर जो से रिसर्च के रहें वहां पर देखें ठीक है तो आपको जो से नहीं कि अपने क्या सिस्टम है उसका उसके बाद जो से टीचिंग में सरफ यह नहीं आ जा था आपके पास कि आप जो सरफ बटन शट करें मेर सकते हैं के बाल कैसे शोक कैसे पैने और दुझी शूज कि पाने हुआ फिस शूजसे पहन boys iweek और इंगलिश्यस तो ंती है अचार से और आप उपर उसके आपने हो गहled us Movers के रोपर जोंसे और काम करेंगे रिसकों पर किरीज्ट करेंगे तो पर मेरे पास यह काहिए जूंसी किवर्ट्पनी किवर्ड आ जायेंगे ठीक है to सबसे पहले मैं क्या करूंगा, कि मैं Low Camperitive KeyWarts Find करूँंगा, Low Camperitive KeyWarts vivid We will find so much तो पहले तो मैं random keywords find करूँगा, first step क्या होगा, step 1 है आपके random keywords find करने है, ठीक है, random keywords मैंने जैसे के how to teacher या फिर इस तरह के जितने भी keywords अभी 2-3 निकाले हैं, मेरे पास वो random keywords आगे, उसके बाद आपने क्या करना है, आपके पास step 2 है, उसमें आपने, जितने भी आपके पास random keywords हैं, उसको मजीर जोंसे न, वो चाहिए वो, मोस में जाके देखें, या फिर keyword planner में देखें हैं, समरिश में देखें, जहां भी देखें, जितने भी आपको keywords मिलते हैं, ठीक है, उनको export CVC करना है, या random keyword से करना, तो भी आपने क्या करना है, उनको filter कर देना है, ठीक है, filter, ठीक है, one कर देना, filter one में क्या करना है, आपने, कि उनके searches, और CPC find करना है, उसके बाद जहां से फिल्टर कर दें, दो, ठीक है, उसमें आपने क्या करना है, कि आपने long tail, keywords with good, searches plus CPC, ठीक है, वो वाले keywords जहां से बादेना है, उसके बाद आपने क्या करना है, आपने, भूल गया मैं, step 3 में आपने क्या करना है, कि जितने long tail keywords हैं, और good CPC, और searches है, ठीक है, उनका आपने क्या करना है, कि सब कर जो सना है, वो analyze करना है, जब analyze competition आप करें, ठीक है, तो फिर आपने क्या करना है, कि यह बाद समझें, कि analyze competition में जब आप कर रहे हो, तो उन keywords के करें, जो keywords वाकई काम के हैं, जो फालतो keywords हैं, जो बहुत जादा related keywords हैं, वो नहीं करने, जो आपके पहुंच में चीज़े नहीं हैं, ठीक है, आप उन keywords के उपर कामने करें, ठीक है, उसके बाद आपके पास last step होगा, ठीक है, उसमें क्या करना है, कि analyze competition जितने भी आपके पास keywords होंगे, ठीक है, तो एक category के लिए मैं कहूंगा, अगर आप एक category के लिए काम कर रहे हैं, तो आपके जो सना वो एक category में, यहां पे random keywords में जो सना और जीतने मरजी आप 1000 रख सकते हैं, ठीक है, इसमें भी ज्यादा कुछ करेंगे, जब analyzing competition में आप आएंगे, ठीक है, तो analyzing competition में क्या होगा, आपके पास 100 keywords होने चाहिए, और अच्छे चुने हुए keywords होने चाहिए, और फजूल किसम के keywords नहीं होने चाहिए, keyword selection आपकी अच्छी होने चाहिए, last step में क्या करना है, कि उसमें से 50 वो निकाल लेने हैं, कि जिनका competition बहुत ही ज्यादा low है, ठीक है, और मैंने आपको बतायता है, वो last phase में कैसे करना है, ठीक है, जब आप कर लेंगे, उसके बाद आप करेंगे तो golden keywords निकालने हैं आपने, ठीक है, 50 keywords आपने निकाल लेने हैं, तो वो 50 keywords क्या होंगे, उस category A के लिए काफी हैं, ठीक है, लेकिन ये भी यह है कि एक आपके, पहले stages के उपर देखें, फिर teaching के उपर देखें, ठीक है, फिर models के उपर देखें, फिर उनमें से 100 अगर हैं, ठीक है, एक category के हैं, तो उसमे सीद यहां पर आजाते हैं, ठीक है, A, B, C, R, D, E, F, ठीक है, तो ये मेरे पास कितने आगे हैं, पांच आगे, ठीक है, तो 100 keywords मैंने निकालने हैं, analyzing competition के लिए, ठीक है, तो क्या करूंगा, इस में से ले लूँगा, बीस इस में से, बीस इस में से, बीस इस में से, बीस इस म 10 इस में से ले लिए, 10 इस में, 10 इस में, 10 इस में, 10 इस में keywords मैंने ले लिए और मेरे वो golden keywords होंगे, ठीक है, और उस, और उसके ओपर लिख देना है, अब ये निकारना के जो आपने analyzing 100 keywords की हैं, वो आपने delete कर देना है, नाई filter करने, नाई random करने है, जब आपके ये final, golden keywords अब पचास article लिक लिए अपके ranking में आगये, आपके पास earning start हो रही है, तो आपने article writer hire कर लेने हैं, ठीक है, 2 article writer hire करने, 3 कर ले, अगर 2 भी कर लेते है, तो अगर एक दिन का वो ऑगर आपको 2 article देते हैं, ठीक है, पढ़र डे अपको 2 article अगर आपको देते हैं, तो हफते में तो जो आपके नेक्स्ट मुंत होगा आपके जोंसे हैं वो आ जाएंगे पिर बी फिर सी फिर डी फिर ए फिर आफ आपने सब के उपर इसलिए काम नहीं करना क्यूंकि कॉंटेंट बहुत ज्यादा है ठीक है और सारा कॉंटेंट आपने नहीं लिखना आपके पास जब एक के reinkeyvard जाएंगे आप उसकी ranking करेंगे ठीक है और जिब आपके वह ranking में आजाएंगे आपके थोडी बन जाएगी आपने क्या करने है प्र उसके वागज यह ऒँन-सन आपके पास earning आ हारी होगी earning अपने पास भी रखे article writer hire कर लें ठीक है उनको के भी लिखके दें तो वह लिखते रहेंगे मजीज आपने क्या करना है keywords निकालने उनको keywords देना है उनको समझा दें भी content writing कैसे करना है क्योंकि अकसर content writers को नहीं पता होता ठीक है वह उनको English आती हो कहते है हम content writer बन गए है ठीक है उनको keywords दें उनको related keywords लाजमी नहीं उसको keyword variations दें ठीक है उनको heading guide करें वह मैं content writing webinar में बताऊंगा क्या करना है ठीक है तो फिर A हो गया उसके बाद आपने B कर लिया फिर आपने C कर लिया एक अपने बहुत बड़ी authority side बना लिए फिर आपके जोंसे है वह मज़े मज़े हैं फिर आप बैट के कवाएं आपने जो करना है वह क्या करना है ठीक है और अगर क्या नम लेते हैं अगर कुछ भी ना मिले और कम असकम आगवास भी नोली जाता पे ट्रेंडिंग स्टार्ट करते हैं ओ मैं गॉड़ ठीक है तो क्या टाइम हो गया भाई चलें जी अभी जैन में याद नहीं आ रहा क्या करना है इसकी तो समझ आ गई होगी ना कि क्या करना है भाई तो वो गोल्डन कीवर्ड वाली अच्छा हा मैं बता रहे था कि जब आपके पास आर्टिकल राइटर आ जाएंगे ठीक है पहले लो कमपिटिटिव पचास यहां से फिर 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 फि कीवर्ट के उपर काम करें खुद से रोंसे न वो आर्टिकल लिखना स्टार्ट कर दें बगयर किसी कीवर्ट सर्च के जब आगके पास थोटी हो जाती है ठीक है और जब आप इस प्रोसेस से गुजर जाएंगे लॉंग टर्म प्रोजेक्ट है ठीक है टाइम आपको लगेग है तो 50 के में कालकुलेशन थोड़ी सी मोटिवेशन के लिए पता लगे आगको क्या सचक्र है तो पचास हजार है पचास हैं ठीक है इनको मुल्टिप्लाइ कर दें क्यूंकि हर कीवर्ड का क्या है 1000 सर्चीज है ठीक है तो हजार और पचास कितने बनते हैं मेरे ख्याल से य ठीक है if my calculation is right पचास हजार है रिलेड़िट कीवर्ड आ जाएंगे जरूरी नहीं है का 100 मिले ठीक है आपको अगर 100 का अपने टार्गेट किया है तो आपको 20, 30,000, 10,000, 2000, 1000, कभी 500 भी आपको मिल सकते हैं ठीक है तो क्या कहते हैं सिर्फ आईटे दे रहा हूं के 1000 सर्चीज क पर काम किया और आपके पास जोंसे ना वो आ रहे है तो आपके पास ट्रैफिक इतनी है आने चाहिए, ठीक है normally आपके पास आने चाहिए 50,000, ठीक है तो यह 9 سर्चीज के उपर है है लेकिन जब आपके साइड के उपर आते है तो साइड के उपर 10 वेबसाईट है अब जर 20,000 दूसरी sites के उपर जा रही है, ठीक है, अब CPC हमारा क्या है भई, 1 डॉलर है, ठीक है, अब हमारे पास जो 20,000 ट्रेफिक आरही है, CPC हमारा keyword का है और 1 डॉलर है, अब क्या करते हैं कि 20,000 में से क्या करते हैं, एक यहां से निकाल देते हैं, तो क्या 20,000 में से 2000, ठीक है, भाज क्लिक नि कर सकते हैं, बीस हजज़ार में 18,000 करते हैं, तो क्या निंकर सकते हैं चलिए कर लेते हैं, 1000 कर लेते हैं, ठीक है मुल्टिप्लाय कर दिया भई हमने डॉलर वन के साथ ये आगया डॉलर वन के लिए यान थाउजन जो के इस इक्वल टू है वन लैक sorry ठीक है तो for example अगर आपके पास 50 आर्टिकल्स आप लिख लेते हैं ठीक है 10 आर्टिकल्स पब्लिश करके आपने यह नहीं कहना भाई अर्णिंग नहीं हो रही कमस्कम 50 के बाद जोंसे ना कुछ आप बात समझने में आती है तो अगर आप 50 आर्टिकल्स लिख लेते हैं ठीक है तो एक लाक रुपए इंशालला इंशालला जोंसे है वो गरंटी तो नहीं लेकिन अमीद है कि आपको जोंसे है वो एक लाक पाके रुपीज जोंसे ना पांकिसाने रुपीज आपको जोंसे ने पर मत मिलते रहें एक वान लैक में आप क्या करें हैं वानंट में आप फिफटी थाउसंड जो हैं अपनी जय्याम में रखें ठीक है, टूज लेने हैं, पी बेन लेन हैं जो खैर आपकी मरजी है, ठीक है, इस तषरा भी करने हैं CT पांसव डॉलर dest रह गे है उसमें से 100$ के एक छोटा मोटा सार्टिकल राइटर रख ले ठीक है जो ज़्यातर हाफ टाइम होगा उसके लावा जो से ना वो 200-200$ के ठीक है यह निके आपको सस्ते भी बिल सकते हैं लेकिन यह है के सभी क्वैलिटी वाले आपको 200$ में मिलेंगे ठीक है पर मंत की बात कर रहो उसके लावा 200$ ठीक है या फिर मैं जोंसे ना बात करता हूं कि भाई आप जोंसे ना वो 400$ के ना ठीक है क्या करते हैं आप 400$ के आर्टिकल राइटर रख लेते हैं 2 ठीक है आप उसे डिमांड करते हैं टू आर्टिकल पर डे ठीक है जो आप की दील में example दे रहा हूं 2 articles पर डे दे रहा है तो 2 article writer है मेरे पास कितने articles रूँरूशना कि आएगे 4 हफते में में मेरे पास कितने आगए हफते में मेरे पास 4 और 7 कितने होते हैं ठीक है चले यह पांच कर लेते हैं, 5 कर लेते हैं, 5 कर लेना साथ कर रहे है, 70 आर्टिकल आप मंथ में फरेजमल ले आप 70 पी नकिले, आप फिर 50 आर्टिकल ले ले ले, Category 2 पर काम करें, 50 आर्टिकल आपके आगे ठीक है, 50 आर्टिकल में यही कल्कूलेशन करें जहां पर 400 डॉलर में 2 आटिकल राइटर रखे ले 800 डॉलर में 4 आटिकल राइटर कर लें और काम जो से हो आपका क्या हो जाएगा सारा काम आपका स्पीड अप हो जाएगा ठीक है उसके लाब आपको क्या चाहिए मुझे बता है ना आप यह बढ़े है आप मेहनत करेंगा तो पर कुछ होगा CSU कि मैंने का अगर आपका बैक अंड है ठीक है आप अप बरदाश्च कर सकते हैं फेलियर को बरदाश्च कर सकते हैं ठीक है आप देखें तो आप मैंने वहाँ पर कुस कंडिशन लिखी हुई थी आपने वो कंडिशन रीड्स की फिर भी आये और फिर भी जोंसे न वो काम नहीं करेंगा तो फिर जोंसे न वो काम नहीं बनेगा ठीक है तो दुबारा स्टार्ट कर दें ये common mistakes हैं ठीक है skype के ओपर थोड़ा सा issue हो रहा था क्योंकि अभी मेरे खासी इतनी लेकिन जब जूरूत पड़ेगी मैं आपको जोंसे न वो बता दूंगा कि आज है skype पे एक एक करके और जो रिसकरना है वो हम कर लेंगे ठीक है तो कुछ common problems थी कुछ common सी चीज़ें थी वो आपको बतानी थी वो मैंने बता दी है ठीक है अब इसको जोंसे न वो सही दिया से समझें एक category के ओपर काम करें ठीक है पहले निच रिसर्च करें categories आपके पास होनी चाहिए फिर रचे keywords करें ठीक है और उनके keywords निकालें और यह सारा system करें अगर आपने करना है और अगर आप काम नहीं करेंगे तो भाई जोंसे न मुझे मजबूरन जोंसे न वो जो 20-21 से रह गये हैं ठीक है मुझे उनको भी निकालना पड़ेगा ठीक है मुझे quantity से कोई सरो कोई लगाव नहीं है ठीक है मुझे जोंसे न वो quality चाहिए भई देखें जब group start किया था 90 लोग थे तकरीबन I guess या 100 प्लस थे मेरे खाल से ठीक है 70, 80 और पतने 90 थे तो भई अगर 20 बंदे रह गी है और 50-60 बंदे मैंने निकाल दी है तो वही मकसद ही है कि मुझे quality work चाहिए ठीक है मुझे इससे कोई सवरोकार नहीं है कि मुझे कितनी quantity में student है ठीक है अगर आप मेंसे 2-3 भी रह जाते है तो फिर भी ठीक है अगर वह 2-3 भी नहीं करते तो और भी ठीक है ठीक है सरदर जोंसर वह हट जाएगी ठीक है तो अमीद करता हूं यह आप काम करेंगे ठीक है कोई question है तो ग्रूप में आप post कर सकते हैं अल्ला आफिस